मेरे प्यारे पच्चे, आज मैं तुम्हें बहुत बड़ा आशिर्वात देने आया हूँ, इसे ध्यान से सुनना, मेरे पच्चे, क्या तुम जानते हो, तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक पहुचाने सोयम बाबा आये हैं, तुम भी यही चाहते हो ना, कि तुम्हें तुम्ह तुम्हारा हाथ ठाम लिया है और तुम्हें तुम्हारी मंजिल की ओर ले जा रहा हूं और कोई रुकावट अब नहीं होगी जो तुम्हें रोक पाए की तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक पहुशने में मेरे बच्चे मैं जानता हूं तुमने बहुत कश्ट सहे हैं तब जा तुम्हें देखता हूँ और हमेशा तुम्हें आसिर्वाद भी प्रदान करता हूँ तुम कितनी सिद्दत से अपने कारी को कर रहे हो ये भी मैं देखता हूँ कितनी इमानदारी से कारी करते हो तुम अब तुम ही और कश्ट नहीं झेलने पड़ेंगे जल्धी तुम अपनी मंजिल को प्राप्त करो के सारी रुकावटें अब मेरे आसिरवात से हड़ जाएंगी और अब तुम अपनी मंजिल के कुछी कदम करीब हो और अब खुश्या मनाने का समय है मेरे बच्चे तुमने अपना हर कदम पूरे अत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ाया है और हमेशा मुझ पर विश्वास रख कर ही अपने काली को किया है और इसलिए आज मैं तुम्हें स्वयम आशिरवात देने आया हूँ अब तुम अपनी मंजिल को पाओगे मेरे बच्चे तुम साई के सची भक्त हो अब तुम्हें आगे ही आगे बढ़ना है तुम जब अपने मन में ये विश्वास रख कर आगे बढ़ोगे तो तुम्हें अपने हर कदम में साई को खड़ा पाओगे मैं जानता हूँ तुम बहुत इमान्दार हो तुम्हारे अच्छे कर्मों से समाज में भी अच्छा प्रभाव पड़ता है और तुम्हारे कर्मों में वो सच्चाई दिखती है इसलिए तुम्हारे बाबा ने तुम्हे खुद आगे बढ़ाया है तुम्हे इसलिए चुना है मेरे बच्चे इसलिए इस मंजिल तक पहुँचकर तुमने बहुत कुछ करना है मानवता के लिए, समाज के लिए इसलिए तुम्हें जो विशेस कारे प्राप्त हुआ है उससे तुम अपना नाम और सहरत पाओगे तुम्हारी मंजिल तुम्हें सामने दिखाई दे रही है अब उसे अंदेखा मत करो आगे वड़ते रहो तुम्हारे बाबा का आसिरवाद तुम पर और तुम्हारे सारे परिवार पर है अब तुम अपने परिवार का ही नहीं बलकि अपने बाबा का भी नाम रोशन करोगे हमेज़ा योई आगे वड़ते रहो तुम्हारे कारे में कोई भी कठिनाई नहीं आएगी ये तुम्हारे साइक का आसिरवाद है अगर कोई तुमसे मदद मांगने आए तो उसकी मदद जरूर करना मेरे बच्चे तुम जिस मारक पर चल रहे हो उसकी सारी रुकावटे हटा दे गई हैं तुम्हारे लिए अब आगे बढ़ते रहो खुश रहो और हमेशा मुस्कुराते रहो मेरा आसिरवाद हमेशा तुम्हारे साथ है